हेलो बच्चों, very good morning to all of you. मैं विकास फ्रॉम Target. तो चलिए आज हम लोग Ex-4.3 के क्वेश्चन नंबर एट को करने वाले हैं। और आज हम लोग जितने भी क्वेश्चंस करेंगे, यानी जितने भी वर्ड्स फॉलो आज हम लोग करेंगे, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एट से। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास क्वेश्चन है, train covers three sixty kilometre at a uniform speed. Uniform speed से आपने थ्री सिक्सटी किलोमीटर कवर आपको करना है। If the speed had been increased by five kilometre per hour, ठीक है, स्पीड अगर आपने five kilometre per hour increase कर दिया तो it would have taken one hour less for the same journey. उतनी ही डिस्टेंस ट्रेवल करने के लिए आपको वन आवर कम लगेगा। Find the speed of the train. आपको ऐसे भी पता होना चाहिए कि अगर हम लोग स्पीड को इंक्रीज़ कर दें, ऑब्वियसली टाइम हम कम लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले हम लोग लिखते हैं लेट, लेट यूनिफॉर्म स्पीड को आप पहले लेट कर लीजिए। स्पीड कौन सा स्पीड है ये हमारा, यूनिफॉर्म। तो लेट स्पीड यानी uniform speed of the train, इसको मान लेते हैं हम लोग एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Uniform speed of the train को हमने क्या लेट कर लिया, एक्स किलोमीटर पर आवर। ये मान लीजिए आप, आपका केस नंबर वन है, ठीक है, केस वन। केस वन, इसमें अगर हम टाइम निकालें तो टाइम इक्वल टू क्या होगा बताइए, आपने पढ़ा है ना, टाइम इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस बाई स्पीड। ये आप जानते हैं कि as we know that time equal to distance by speed. Distance हमारे पास कितना है देखिए, डिस्टेंस है थ्री सिक्सटी किलोमीटर, देखिए, ठीक है। तो हमने डिस्टेंस के प्लेस पे क्या लिख लिया, थ्री सिक्सटी। स्पीड हमारा कितना था, हमने क्या लेट किया है, एक्स, तो ये हो गया एक्स इतना आर, ठीक है। तो टाइम हमने निकाल लिया three sixty by X R. अब आते हैं सेकेंड केस में, केस टू। केस टू में देखिए, if the speed had been five kilometre per hour more, यानी कि इंक्रीज स्पीड को आप लिख सकते हैं इंक्रीज्ड स्पीड। तो पहले हमारा स्पीड कितना था, एक्स किलोमीटर पर आवर था। अगर आपने five kilometre per hour speed कर दिया तो आपका न्यू स्पीड यानी इंक्रीज स्पीड कितना हो जाएगा, x plus five kilometre per hour. यहाँ तक क्लियर है आपको। तो अब टाइम कितना लगेगा, तो देखिए now time taken equal to वही distance by speed, distance by speed. But अब हमारे पास डिस्टेंस कितना है, तो डिस्टेंस तो चेंज नहीं हुआ है, है ना, क्योंकि डिस्टेंस उतना ही रहेगा। तो डिस्टेंस हम क्या लिखेंगे, थ्री सिक्सटी। बट स्पीड हमारा देखिए चेंज हो गया, इंक्रीज स्पीड हमारे पास कितना है, एक्स प्लस फाइव। तो यहाँ क्या हम लोग लिख लेंगे, एक्स प्लस फाइव। अब इंपॉर्टेंट है देखिए, अब जो हम लोग लाइन बनाने वाले हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में जो वो लिखेंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें क्या दिया गया है कि इन दोनों टाइम में वन आवर का डिफरेंस है।
अगर मान लीजिए आप यूनिफॉर्म स्पीड से यूनिफॉर्म स्पीड से अगर आप कोई डिस्टेंस को ट्रेवल करते हैं और मान लीजिए आपको फाइव आवर लगा, सपोज करते हैं हम कि हमें फाइव आवर लग रहा है, तो इस कंडीशन में कितना लगेगा, सिक्स या फोर, क्योंकि एक घंटा का डिफरेंस ये तो आपको पता है, या तो इसमें सिक्स लगेगा या तो इसमें फोर लगेगा। तो अब आप देख रहे हैं कि स्पीड अगर हमने इंक्रीज़ किया है तो जब भी आपका स्पीड इंक्रीज़ होगा तो टाइम क्या लगेगा, कम लगेगा, क्योंकि पहले आप नॉर्मल स्पीड में जा रहे थे, अब आप स्पीड में जा रहे हैं, तो जब आपका स्पीड इंक्रीज़ हो जाएगा तो उतना ही डिस्टेंस कवर करने के लिए आपको टाइम क्या लगेगा, कम लगेगा। तो obviously this time is smaller than this, यानी इसमें अगर आपको चार घंटा लगा है तो इसमें आपको पाँच घंटा लगा है, और five minus four that is one hour का डिफरेंस है, ये दिया हुआ है। स्टूडेंट गलती क्या करते हैं, कभी कभी दिस माइनस दिस कर देते हुए, तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि हमें किससे किसको माइनस करना है। हमें क्या करना है, three sixty by x plus five. अगर आपने इसको आगे लिख लिया और इसको पीछे लिख लिया तो ये रॉन्ग हो जाएगा। तो आपको इसमें करना है कि three sixty by x minus three sixty by x plus five. अब आपको ये याद नहीं करना है कि हमें हमने इसको आगे या इसको पीछे क्यों लिखा, दिस इक्वल टू वन हमने क्यों लिखा, क्योंकि देखिए इन दोनों टाइम में कितना का डिफरेंस है, एक घंटा का, ये तो क्लियर है। अब अगर यहाँ रहता है कि स्पीड अगर उनका इंक्रीज के जगह अगर डिक्रीज हो गया होता है ना, इंक्रीज के जगह अगर डिक्रीज, तो स्पीड अगर डिक्रीज होगा तो टाइम क्या लगेगा, अधिक लगेगा। तब हमारा क्या होता है, यहाँ मान लीजिए एक्स माइनस फाइव होता, तब हम लोग क्या करते हैं, this minus this equal to one. अभी क्या कर रहे हैं, this minus this equal to one. ये क्लियर होना चाहिए आपको कि why this minus this, why not this minus this, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। अगर आपने इतना ही समझ लिया तो आपका क्लियर है। अब चलिए इसको सिर्फ सॉल्व करना है और एक Quadratic Equation के फॉर्म में लाना है, उसके बाद आप इसको फैक्टराइजेशन मेथड से या किसी भी मेथड से इसको आप सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए इसमें सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम कितना हो गया हमारे पास, x and x plus five, ये हमने यहाँ ट्रांसफर कर दिया ना, तो कितना हो गया three sixty x plus five. LCM आपको पता होगा, इससे आपने डिवाइड किया, एक्स बचा, एक्स इधर चल जाएगा ना, तो यहाँ हो गया हमारे पास three sixty x equal to one. यहाँ तक क्लियर है आपको? थोड़ा सा मैं इसको रब कर लेता हूँ, यहाँ तक आपको क्लियर है ना। तो देखिए अब हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो इसको क्रॉस कर लीजिए, अच्छा इस ऊपर में एक लाइन और कर लीजिए, पहले 360 को एक्स से मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना हो जाएगा 360x प्लस इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना हो जाएगा वन एट डबल जीरो है ना, one eight double zero and minus three sixty x. नीचे में आप सॉल्व करिए कितना हो जाएगा, x square plus five x equal to one. देखिए three sixty three sixty cancel, फिर अगेन इसको बाई वन है यहाँ पर हमारे पास, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, x square plus five x equal to one eight double zero.
अब आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाने के लिए क्या करेंगे, x square plus five x minus one eight double zero equal to zero. यहाँ तो आपका हो गया standard form of quadratic equation. अब हमें क्या करना है आपको पता है, वन एट डबल जीरो को एक्स से हम लोग एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास हो गया one eight double zero x square. One eight double zero का आप एलसीएम लीजिए और इस तरह से ब्रेक करने की कोशिश करिए कि हमारे पास फाइव आ जाए। तो देखिए इसको जब आप करके देखिएगा, x square plus forty five x minus forty x में ये ब्रेक कर जाएगा। फोर्टी फाइव में से फोर्टी माइनस करिए, फाइव आ रहा है। इसको मल्टीप्लाई करके देखिए वन एट डबल जीरो भी आपका आ जाएगा। तो ये हमने पिछले क्लास पर डिस्कस किया है, इसलिए मैं अभी सिर्फ आपको डायरेक्ट बता दे रहा हूँ। वन एट डबल जीरो का आप एलसीएम लेके देख लीजिएगा इसको। अब यहाँ पर हम लोग एक्स कॉमन ले लेते हैं, तो एक्स प्लस फोर्टी फाइव, यहाँ हमने फोर्टी कॉमन ले लिया, एक्स माइनस कॉमन लिया तो साइन चेंज हो जाएगा ना, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस फोर्टी फाइव। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये प्लस हमेशा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए एक्स प्लस फोर्टी फाइव फिर से हमने कॉमन ले लिया, क्या बचा हमारे पास, x minus forty equal to zero. यहाँ पर आप लिख सकते हैं इधर x plus forty five equal to zero और x minus forty equal to zero. यहाँ से अगर आप x निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, minus forty five, which is not possible क्योंकि स्पीड माइनस में नहीं हो सकता। That's why we choose x equal to forty, ठीक है। यहाँ आप लिख सकते हैं कि since x can't equal to minus forty five, therefore x equal to forty. तो हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था स्पीड, यूनिफॉर्म स्पीड। तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं ना, therefore uniform speed of the train, ठीक है, uniform speed of the train equal to forty kilometre per hour, ठीक है। तो ये मैथ काफ़ी सिंपल था। अगर आपने यहाँ तक सिर्फ इक्वेशन तक आपने समझ लिया कि किस तरह से हम लोग Quadratic Equations के फॉर्म में लाएंगे, उसके बाद तो आपको इस मेथड में आना है और ये मेथड आराम से आप कर लेंगे। तो यहाँ तक आप ध्यान से समझिएगा। चलिए नेक्स्ट मेथड पर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, two water taps together can fill a tank nine three by eight hours, ठीक है, and the tap of the larger diameter takes ten hour less than the tap of the smaller one. अब आपको निकालना फाइंड द टाइम टेकन। मान लीजिए कि स्मॉलर टैप और लार्जर टैप, इन दोनों के द्वारा कितना टाइम लगता है अगर वो लोग सेपरेटली इस टैंक को फिल करते हैं। तो ये आपने क्वेश्चन समझ लिया। बोर्ड में ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और ये कई बार क्वेश्चन ये आ चुका है, इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। तो लेट हम लोग कर लेते हैं, let time taken by smaller one या स्मॉलर टैप, ठीक है, let the time taken by the smaller tap to fill the tank, या फिर आप लिख सकते हैं time taken by the smaller tap to fill the tank separately equal to कितना लग जाता है इसमें। देखिए मान लेते हैं इसको हम लोग कितना एक्स आवर, ठीक है, यूनिट क्या लिखेंगे हम लोग, टाइम लिख रहा है अगर आगे में तो यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे एक्स आवर, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया कि एक्स आवर लग जाता है उसको टैंक को फिल करने में स्मॉलर टैप से। अब अगर क्या लिखा हुआ देखिए, the tap of the larger diameter, larger diameter कितना टाइम ले रहा है, स्मॉलर टैप जितना लेता है उससे दस घंटा कम, यानी टेन आवर लेस। तो अब हम लोग क्या लिखेंगे, time taken by larger tap to fill the tank separately, ठीक है, वो आपका हो जाएगा एक्स माइनस टेन, यहाँ तक क्लियर है, एक्स माइनस टेन आवर्स, ठीक है। तो अब देखिए, जब मान लीजिए इसको मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, अगर मान लीजिए किसी एक टंकी को, किसी एक टंकी को आप टू आवर में पूरा भर लेते हैं, ठीक है, किसी एक टंकी को अगर दो घंटे में पूरा भरा जा सकता है, तो बताइए तो कि अगर उसी टंकी के वन आवर, अगर आपसे पूछा जाए कि वन आवर में कितना पार्ट भरा जाएगा, तो वन आवर में कितना भरेंगे हम लोग, हाफ। ऑब्वियसली ये आपको समझ में आ रहा है कि अगर एक टंकी को दो घंटे में अगर पूरा भर लिया जाए तो एक घंटे में कितना भरा जाएगा, आधा टंकी, हाफ। तो देखिए ये जो टू था वो वन बाई टू हो गया। अगर ये क्वेश्चन इस तरह से रहता है कि एक टंकी को हमने अगर फोर आवर्स में कंप्लीट कर लिया, ठीक है, इसी को अगर मैं दूसरी क्वेश्चन दूसरा बता दूं कि अगर एक टंकी को हमने अगर फोर आवर में पूरा भर लिया है तो उसको वन आवर में कितना भरेंगे बताइए, वन आवर में तो क्या हो जाएगा, वन फोर्थ होगा ना, वन फोर्थ। उसी तरह से देखिए time taken by smaller tap to fill the tank x hour है। अब अगर part of the tank filled by, अगर हमने यहाँ लिख लिया part of the tank filled by smaller tap, smaller tap, लेकिन कहाँ कितना घंटा में, इन वन आवर, यहाँ आप लिख लीजिए इन वन आवर, तो वो कितना हो जाएगा, देखिए part of the tank filled by the small tap in one hour, तो ये हो जाएगा हमारा वन बाई एक्स। ये याद रखिएगा वन बाई एक्स क्यों हुआ, इसको समझाने के लिए मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है। देखिए जैसे यहाँ मैंने आपको बताया टू था तो वन बाई टू हो गया, फोर था तो वन बाई फोर हो गया, उसी तरह से यहाँ हमारा एक्स था तो कितना हो जाएगा वन बाई एक्स। ये आपको क्लियर होना चाहिए कि वन बाई एक्स हमने क्यों लिखा। अब आता है कि part of the tank filled by larger, larger tap in one hour, वो कितना हो जाएगा बताइए, तो वो हो जाएगा ना हमारा one by this one x minus ten this, और यहाँ कोई यूनिट नहीं होगा, याद रखिएगा। जैसे आपसे पूछा जाए कि आपका टंकी कितना भरा हुआ, आप अगर कहते हैं कि मेरा टंकी आधा भरा हुआ है, हाफ भरा हुआ है, तो हाफ का कोई यूनिट हम लोग नहीं लिखते हैं, इसलिए यहाँ कोई यूनिट हम लोग नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए nine three by eight hours, यहाँ पर आप टाइम को पहले चेंज कर लीजिए। टाइम, टाइम आपको दिया हुआ था नाइन थ्री बाई एट है ना, एट नाइन जा सेवेंटी टू और थ्री कितना हो गया seventy five by eight hours, ये आपको दिया हुआ था। कब, इस कंडीशन के लिए कि हमें टोटल टाइम इतना लग रहा है। लेकिन फिर से वही लिखेंगे, अगर part of the tank filled by both the tap, both the tap, तब क्या हो जाएगा, ये भी रेसिप्रोकल हो जाएगा ना, लाइक दिस। तो अब आप आ जाइए क्वेश्चन में, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में हम लोग क्या लिखेंगे, one by x, one by x plus one by X minus ten equal to, देखिए जिस तरह से मैंने इसको रेसिप्रोकल किया, इसको रेसिप्रोकल किया, तो टाइम भी हमारा जो टोटल टाइम है वो भी आपका रेसिप्रोकल हो जाएगा ना, तो ये कितना हो जाएगा एट बाई सेवेंटी फाइव। सबसे पहले आप यहीं तक समझिए, अगर आपने यहाँ तक अच्छी तरह से समझ लिया है तो आपका लगभग काम खत्म हो चुका है। इसके बाद जस्ट आपको सिर्फ कैलकुलेशन करना है। यहीं तक पहुँचना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि यहाँ तक हमने किस तरह से हम यहाँ तक पहुँचेंगे। तो मैंने आपको बताया कि time taken by smaller tap को आप एक्स सेलेक्ट कर लीजिए, लार्जर टेप कितना होगा वो लिखा हुआ है कि टेन आवर लेस, तो हमने टेन आवर लेस कर लिया, ठीक है। अब part of the tank filled by smaller tap कितना है वन बाई एक्स, तो लार्जर टेप कितना लेगा वन बाई एक्स माइनस टेन। अब यहाँ पर टोटल टाइम आपको कितना दिया था सेवेंटी एट, फाइव बाई एट, तो यहाँ भी अगर part of the tank filled by both the tap तब क्या हो जाएगा एट बाई सेवेंटी फाइव। तो यहाँ हम लोग इस तरह से कर लेंगे। अब इसको जस्ट हम लोग सॉल्व करते हैं। तो चलिए थोड़ा सा रब कर लेता हूँ मैं पहले, इतना आपने लिख लिया। तो देखिए यहाँ अगर हम हमने अगर एलसीएम ले लिया तो कितना हो जाएगा एक्स, एक्स माइनस टेन होगा। एक्स से आपने डिवाइड किया, क्या चला आएगा यहाँ पर एक्स माइनस टेन। यहाँ आपने एक्स माइनस टेन से डिवाइड किया, क्या हो जाएगा यहाँ पर एक्स, एक्स प्लस एक्स कितना हो गया हमारे पास बताइए <clears throat> two x minus ten by नीचे में क्या हो जाएगा हमारे पास x square minus ten x equal to, sorry यहाँ पर हमारा हो जाएगा ना एट बाई सेवेंटी फाइव। तो ये आपका हो गया एट बाई सेवेंटी फाइव। अब आपको कैलकुलेशन करना है, यहाँ से आप टू कॉमन भी ले सकते हैं। अगर टू हमने कॉमन ले लिया तो क्या हो गया एक्स माइनस फाइव, ठीक है, by x square minus ten x equal to eight by seventy five. ये टू से आप एट को कैंसिल कर सकते हैं ना फोर बार में। अब आप क्रॉस कर लीजिए, देखिए यहाँ आ जाएगा कितना हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा minus forty x equal to, इसको आप क्रॉस कर लीजिए कितना हो जाएगा seventy five x minus five five जो ट्वेंटी फाइव का फाइव, हाथ में गिर बचा टू थर्टी सेवन, ठीक है। अब इसको लाइक टर्म्स को आप अंदर ले आइए और कैलकुलेशन कर लीजिए। यहाँ हो जाएगा minus forty x minus seventy five x, ये हमारा हो जाएगा ना plus three seventy five equal to zero, ठीक है। अब देखिए इसको हमने फिर से सॉल्व किया तो ये कितना हो जाएगा फाइव इलेवन हो जाएगा plus three seventy five equal to zero. यहाँ तक हमारा standard form of quadratic equation हो चुका है। तो अगर आपने यहाँ तक समझ लिया तो आप इस कैलकुलेशन के बेसिस पर आप यहाँ तक भी आ जाएंगे। अब आपको इसको क्या करना है, फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व कर लीजिए। तो देखिए अगर हमने इसको मल्टीप्लाई कर लिया तो कितना हो जाएगा हमारे पास, इंटू करिए आप थ्री सेवेंटी फाइव को अगर हमने फोर से मल्टीप्लाई कर लिया, फाइव फोर जो ट्वेंटी का जीरो हाथ मीटर टू, हो गया ना वन फाइव डबल जीरो। अब वन फाइव डबल जीरो को आपको इस तरह से ब्रेक करना है कि वन हंड्रेड फिफ्टीन भी आना चाहिए और वन फाइव डबल जीरो भी आना चाहिए। तो देखिए अगर हमने इसको हंड्रेड और फिफ्टीन लिख लिया, हंड्रेड और फिफ्टीन, तो हंड्रेड प्लस फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हो जाएगा। और अगर हंड्रेड को फिफ्टीन से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वन फाइव डबल जीरो ये भी आपका आ जाएगा। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ना, देखिए four x square minus hundred x minus fifteen x और plus three seventy five equal to zero. ये काफ़ी सिंपल है। देखिए हंड्रेड एंड फिफ्टीन, वन हंड्रेड फिफ्टीन आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, आ जाएगा ना one five double zero x square. यहाँ से आप कॉमन ले लीजिए, कितना बताइए फोर एक्स, तो यहाँ क्या बचा हमारे पास एक्स, यहाँ क्या बच जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव। यहाँ से हमने कॉमन ले लिया कितना फिफ्टीन, यहाँ बच जाएगा एक्स। आपको पता होना चाहिए माइनस कॉमन लेने से साइन चेंज हो जाएगा। यहाँ भी हमारा हो जाएगा twenty five equal to zero. X minus twenty five को फिर से हमने कॉमन ले लिया, क्या बचा हमारे पास four x minus fifteen equal to zero. यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए x minus twenty five equal to zero और four x minus fifteen equal to zero. यहाँ हमारे पास x equal to twenty five, यहाँ हमारे पास x equal to fifteen by four. अब देखिए आपकी x का जो दोनों वैल्यू हमारे पास है वो दोनों पॉजिटिव है। अब इसमें कैसे हम लोग पता चलेगा कि हम लोग x equal to twenty five लेंगे या फिफ्टीन बाई फोर। तो देखिए फिफ्टीन बाई फोर, मान लीजिए अगर फिफ्टीन बाई फोर की जगह पर, है ना, ध्यान से देखिए, अगर फिफ्टीन बाई फोर की जगह पर सिक्सटीन बाई फोर भी होता, सिक्सटीन बाई फोर भी होता तो फोर फोर या सिक्सटीन, फोर आवर्स होते। अगर अब अगर मान लीजिए कि time taken by the smaller tape अगर फोर आवर लेता है तो लार्जर टेप उससे टेन आवर हम लोग को और माइनस करना है, तो फोर माइनस टेन तो कर नहीं सकते, है ना, since this one is smaller than the ten. समझ में आ रहा है आपको कि मैं क्या बोल रहा हूँ कि सिंस अभी जो वैल्यू हमारे पास है एक्स वो लेस देन है कितना से, टेन से। अगर एक्स लेस देन टेन है so this value can't possible, therefore x equal to हम लोग क्या लेंगे ट्वेंटी फाइव। तो यानी कि लार्जर टेप हमारा, स्मॉलर टेप हमारा कितना ले रहा है ट्वेंटी फाइव आवर्स, और लार्जर टेप तब कितना लेगा, ट्वेंटी फाइव में से हम लोग टेन माइनस कर लेंगे, ठीक है। तो ये दो लाइन आप यहाँ लिख सकते हैं। तो बताइए हम लोग क्या लिख लेंगे, therefore time taken by smaller, smaller tape to fill the tank, fill the tank कितना हो जाएगा बताइए, twenty five hours, twenty five hours. तो इसी चीज़ को आप फिर से लिख लीजिएगा कि time taken by the larger tape, है ना, to fill the tank alone equal to, अब कितना हो जाएगा देखिए twenty five minus ten that is कितना हो जाएगा बोलिए फिफ्टीन आवर्स, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा। बस आप ध्यान दीजिएगा कि हम लोगों ने किस तरह से Quadratic Equation बनाया, यहीं तक इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने Quadratic Equation बना लिया, वर्ड्स प्रॉब्लम को अच्छी तरह से आपने समझते हुए Quadratic Equation तक बना लिया तो आपका काम खत्म है। उसके बाद जस्ट आपको कैलकुलेशन करना है। तो चलिए नेक्स्ट सम पर चलते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर टेन। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन में देखते हैं क्या है कि an express train takes one hour less than that of the passenger train. ये आपको पता है कि एक्सप्रेस ट्रेन क्या होगा, पैसेंजर ट्रेन से कम ही टाइम लगेगा। अब क्या है, टू ट्रेवल 132 किलोमीटर, कहाँ से कहाँ तक, मैसूर से लेकर बेंगलुरु तक। If the average speed of the express train is 11 kilometre more than that of the passenger train, find the average speed of both the trains. ये आपको निकालना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले पहले आप लेट कर लीजिए, लेट एवरेज स्पीड ऑफ, हमने किसे, पहले आप लेट कर लीजिए पैसेंजर ट्रेन को, तो average speed of passenger train equal to x kilometre per hour, ये हमने लेट कर लिया। तो केस वन में देखिए, केस वन, इस केस में जब आपको डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, डिस्टेंस हमें कितना दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर one thirty two, one thirty two kilometre. तो आपको जब आप पैसेंजर ट्रेन से ट्रेवल कर रहे हैं तो आपको टाइम कितना लगेगा, तो आपने पढ़ा है ना टाइम इक्वल टू क्या पढ़ा है, डिस्टेंस बाई स्पीड। तो देखिए हमारे पास अभी डिस्टेंस कितना है 132 किलोमीटर, स्पीड कितना हमारे पास x, ठीक है। तो यहाँ हम लोग लिख लेंगे इतना आवर, क्योंकि टाइम का यूनिट क्या होता है आर, तो ये हम लोग लिख लेंगे। केस टू में देखिए, केस टू में जब हम लोग आते हैं, अब हमें average speed of express train लिखना होगा ना, तो average speed of express train को हमने लेट कर लिया, एक्सप्रेस ट्रेन, इसको आप लेट कर लीजिए कितना, तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में देखिए कितना दिया हुआ है, 11 किलोमीटर मोर है ना, 11 किलोमीटर मोर। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, x प्लस इलेवन कर लेंगे ना, इतना किलोमीटर पर आवर, यानी कि पैसेंजर ट्रेन अगर x किलोमीटर पर आवर का स्पीड से अगर चलता है तो एक्सप्रेस ट्रेन कितना होगा, x plus eleven kilometre per hour का स्पीड से चलेगा। इस कंडीशन में डिस्टेंस आपको तो सेम रहेगा, यानी डिस्टेंस अभी भी हमारे पास 132 किलोमीटर है, बट टाइम क्या हो जाएगा, तो टाइम में डिफरेंस होगा। तो टाइम इक्वल टू आप जानते हैं ना, डिस्टेंस बाई स्पीड। तो अब हम लोग डिस्टेंस कितना लिख लेंगे बताइए, डिस्टेंस तो हमारा नहीं बदला है, दैट इज 132, बट स्पीड हमारा चेंज हो गया, देखिए एक्स प्लस इलेवन इतना आर. अब फिर इंपॉर्टेंट है कि इन दोनों टाइम में कितना का डिफरेंस है, आपको साफ साफ लिखा हुआ है, इन दोनों टाइम में एक घंटा का डिफरेंस है। देखिए if the average speed of the passenger train is eleven kilometre per hour that of the speed train, हाँ यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है कि an express train takes one hour less, तो इन दोनों टाइम में यानी कि एक घंटा का डिफरेंस है। अगर एक घंटा का डिफरेंस है यानी this minus this equal to one या this minus this equal to one, यहाँ फिर क्वेश्चन ये आता है कि आप this minus this equal to one लिखेंगे या this minus this equal to one लिखेंगे, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में भी हमने डिस्कस किया था। आप हमेशा देखिएगा कि स्पीड आपका इंक्रीज हुआ है या डिक्रीज हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। अगर आपका स्पीड इंक्रीज हुआ है तो स्पीड बढ़ेगा तो टाइम क्या होगा, घटेगा। ये एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। क्लास एट में भी आपने पढ़ा है कि अगर स्पीड बढ़ गया तो टाइम क्या होगा, ऑब्वियसली कम लगेगा, यानी this time is smaller than this one, तो दिस माइनस दिस करेंगे, not this minus this. Clear है कि वाई दिस माइनस दिस, तो ये समझिए अच्छी तरह से। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में हम लोग क्या लिख लेंगे बताइए, कि 132 by x minus 132 by x plus eleven equal to one. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमने 132 by x minus 132 by x plus eleven equal to one ही क्यों लिखा, why not this minus this and why this minus this only, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये क्लियरली समझ लिया तो आपको काफ़ी ईजी पड़ेगा। अब, अब मैथ में आपको सिर्फ कैलकुलेशन करना है। यहाँ फिर आप एलसीएम लेंगे, फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करिए और आंसर आ गया। बस यहाँ तक अगर आपको डाउट है तो अच्छी तरह से समझ लीजिए कि एवरेज स्पीड को हमने एक्स लिया, फर्स्ट केस में डिस्टेंस एंड टाइम आपने निकाल लिया, सिमिलरली सेकंड केस में डिस्टेंस एंड टाइम आपने निकाल लिया, बट इन दोनों टाइम्स में कितना घंटा का डिफरेंस था, देखिए वन आवर का डिफरेंस था, तो ये हमने लिख लिया this minus this equal to one. ये क्लियर है आपको? तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए। तो चलिए, तो सबसे पहले यहाँ भी हम लोग एलसीएम ले लेते हैं पहले। तो एलसीएम कितना हो गया हमारे पास, एक्स, एक्स प्लस इलेवन, यहाँ एक्स से आपने डिवाइड किया एक्स प्लस इलेवन यानी one thirty two x plus eleven, यानी यहाँ आपका हो जाएगा कितना, इससे आपने डिवाइड किया ना, क्या बचा एक्स, यहाँ हो जाएगा one thirty two x equal to one. यहाँ तक क्लियर है आपको? अब आपको जस्ट कैलकुलेशन करना है। देखिए वन थर्टी टू एक्स ये अगर मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा one thirty two x plus one thirty two को आप इलेवन से इंटू करिए, देखिए इलेवन टू जा ट्वेंटी टू का टू, हाथ में कैरी बचा टू, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और टू कितना हो गया थर्टी फोर, थर्टी फाइव, हाथ में कैरी बचा थ्री, इलेवन वन जा इलेवन, ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, ठीक है। नीचे आप इंटू कर लीजिए, देखिए कितना हो जाएगा बताइए, एक्स स्क्वायर। अच्छा यहाँ पर हमारे पास one thirty two x minus में भी है ना, यहाँ कितना हो जाएगा x square plus eleven x, x square plus eleven x equal to one. यहाँ देखिए one thirty two x, one thirty two x cancel. अब आप इसको क्रॉस कर लीजिए, देखिए x square plus eleven x और इसको हमने अगर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया तो कितना हो जाएगा वन फोर फाइव टू। यहाँ तक आपको क्लियर है। अब आप क्या करेंगे, x square plus eleven x minus one four five two equal to zero. यहाँ तक हमारा standard form of quadratic equation आ चुका है। अब आपको क्या करना है, फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सॉल्व कर लीजिए। सबसे पहले आप वन फोर फाइव टू का एलसीएम ले लीजिएगा यहाँ पर और इसको ब्रेक करिएगा, देखिएगा आपको इलेवन चाहिए तो क्या में ब्रेक हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका forty four x minus thirty three x minus one four five two equal to zero, है ना। वन फोर फाइव टू का आप एलसीएम लेके देखिएगा, इसमें ये ब्रेक हो जाएगा, माइनस करिए इलेवन एक्स आ रहा है, इसको मल्टीप्लाई करिए दिस वन आ जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, कॉमन लेंगे, एक्स कॉमन लिया हमने तो एक्स प्लस फोर्टी फोर, यहाँ से माइनस थर्टी थ्री हमने कॉमन लिया, माइनस कॉमन लेने से अंदर साइन चेंज हो जाता है, ये आपने पढ़ा है। थर्टी थ्री से इसको आप डिवाइड करिएगा, देखिएगा फोर्टी फोर आएगा equal to zero. X plus forty four को फिर से हमने कॉमन ले लिया, क्या बचा हमारे पास x minus thirty three equal to zero, ठीक है। अब आप क्या लिखेंगे, x plus forty four equal to zero या फिर x minus thirty three equal to zero. यहाँ से अगर हमने x निकाल लिया तो x कितना हो जाएगा minus forty four, which is not possible क्योंकि डिस्टेंस स्पीड माइनस में नहीं हो सकता, तो ये हम लोग नेग्लेक्ट कर देंगे, इसको नहीं लेंगे। तो हम क्या लेंगे, x equal to 33। तो ये जो हो गया ये 33 किलोमीटर पर आवर, यानी कि आपको क्या निकालना था, एवरेज स्पीड ऑफ द, तो पहले देखिए देयरफॉर क्या लिख सकते हैं बताइए कि average speed of passenger train, passenger train कितना हो जाएगा बताइए, average speed of passenger train 33 kilometre per hour. और average speed of express train वो आपका कितना हो जाएगा, एक्सप्रेस ट्रेन, तो इसमें आपने क्या पढ़ा है, इसमें प्लस इलेवन कर लेंगे ना, तो 33 प्लस इलेवन दैट इज़ कितना हो जाएगा 44 किलोमीटर पर आवर। तो आई थिंक ये सम भी आपको इजीली समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट सम पर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 11 और ये 4.3 एक्सरसाइज का लास्ट सम है। तो चलिए इसको देख लेते हैं। इसमें हमें दिया हुआ है sum of the area of the two square. मान लीजिए आपके पास ये फर्स्ट वन एक स्क्वायर है और एक ये स्क्वायर है, ठीक है। ये फर्स्ट वन जो है वो लार्जर देन दिस वन है, ये मान लेते हैं। हमने लेट कर लिया कि first square is greater than the second square. अब देखिए इसके आपको, आपने मान लीजिए इस स्क्वायर के साइड को कितना लेट कर लिया एक्स, एंड इस स्क्वायर के साइड को आपने वाई लेट कर लिया। तो इस स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा, एरिया ऑफ स्क्वायर आपने पढ़ा है ना, साइड स्क्वायर एक्स स्क्वायर, इस स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा वाई स्क्वायर। अब आपको क्या बोला गया, sum of the area of the two square, मतलब x square plus y square कितना हो जाएगा आपके पास 468। यहाँ तक क्लियर है। तो चलिए इसको लिखते हैं, let side of first square equal to हमने लेट कर लिया एक्स, एक्स मीटर, ठीक है। साइड ऑफ सेकेंड स्क्वायर इसको मैंने लेट कर लिया वाई मीटर, और यहाँ पर हम लोग लेट कर लेते हैं कि एक्स जो है हमने मान लिया है कि वाई से बड़ा है, ठीक है। फर्स्ट स्क्वायर यानी लार्जर है देन द सेकंड स्क्वायर, ये हमने लेट कर लिया है। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में हम लोग क्या लिखेंगे कि हमें क्या दिया हुआ है एरिया का सम, तो एरिया ऑफ फर्स्ट स्क्वायर कितना हो जाएगा बताइए, एरिया ऑफ फर्स्ट स्क्वायर, ये आपने पढ़ा है ना, एरिया क्या होता है हमारे पास साइड स्क्वायर, तो साइड अगर एक्स था तो ये कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर स्क्वायर मीटर, और एरिया ऑफ सेकंड स्क्वायर वो कितना हो जाएगा हमारे पास बताइए y square square metre. And area का हमें सम कितना दिया हुआ है, एरिया का सम हमें देखिए 468 that is x square plus y square equal to 468, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर 1। यहाँ तक आपको क्लियर है, फिर से मैं बता दे रहा हूँ। फर्स्ट स्क्वायर के साइड को हमने एक्स लेट किया, सेकंड स्क्वायर के साइड को वाई लेट किया, ठीक है। X is greater than y हमने एज्यूम किया है, लेट किया है। Area of first square x square, area of second square y square. Area का सम कितना दिया हुआ आपको 468, यहाँ तक क्लियर आपको। फिर पढ़िए आप क्वेश्चन कि if the difference of their perimeter, अब इनके पेरीमीटर्स में डिफरेंस दिया हुआ कितना 24, तो यहाँ देखिए डिफरेंस बिटवीन देयर पेरीमीटर, ठीक है, difference between their perimeter equal to 24 metre, ये आपको दिया है ना। तो इस स्क्वायर का पेरीमीटर कितना होगा, पेरीमीटर ऑफ द स्क्वायर आपने पढ़ा है फोर इंटू साइड, तो four into side that is four x, और इस स्क्वायर का पेरीमीटर कितना हो जाएगा बताइए, फोर वाई, क्योंकि फोर इंटू साइड यानी फोर वाई। तो इस स्क्वायर का पेरीमीटर हो गया फोर एक्स, इस स्क्वायर का पेरीमीटर हो गया फोर वाई, यानी four x minus four y में कितना का डिफरेंस है, ट्वेंटी फोर का। तो हम लोग लिख सकते हैं ना four x minus four y equal to twenty four. यहाँ से अगर आपने फोर कॉमन ले लिया तो x minus y equal to twenty four, ये फोर से ट्वेंटी फोर, फोर से ट्वेंटी फोर कट जाएगा ना, तो कितना हो जाएगा हमारे पास बताइए, x minus y equal to twenty four by four that is six हो जाएगा। ये मान लीजिए इक्वेशन नंबर आप टू। अच्छा, इसको इक्वेशन टू नहीं मानकर आप क्या करिए कि x निकाल लीजिए यहाँ से, x इक्वल टू कितना हो जाएगा सिक्स प्लस वाई, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं। x क्या हो गया हमारे पास सिक्स प्लस वाई, यहाँ तक क्लियर है। तो हमने दो इक्वेशन बना लिए। अब x का जो वैल्यू है वो आप यहाँ पुट कर सकते हैं इक्वेशन वन में, या तो इक्वेशन वन से आप x निकाल लीजिए इक्वेशन टू में पुट कर लीजिए, या तो इक्वेशन टू, टू से आप y निकाल लीजिए और इक्वेशन वन में पुट कर लीजिए। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो putting the value of, putting the value of x है ना इन इक्वेशन वन, कहाँ से, फ्रॉम इक्वेशन टू। तो putting the value of x in equation one कहाँ से, फ्रॉम इक्वेशन टू से। तो देखिए हमारे पास एक्स स्क्वायर था ना, तो x कितना हमारे पास अभी सिक्स प्लस वाई है, तो हम लोग सिक्स प्लस वाई लिख लेंगे ना। देखिए ध्यान से, एक्स स्क्वायर मीन्स एक्स हमारा अगर सिक्स प्लस वाई है तो x square means six plus y का whole square again plus y square equal to four sixty eight. I think यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब इसको आप a प्लस बी का होल स्क्वायर में खोल लीजिए, तो देखिए ए स्क्वायर मीन सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, बी स्क्वायर मतलब y square, and two a b करेंगे तो टू सिक्स जा कितना हो जाएगा बताइए twelve y plus y square equal to four sixty eight. यहाँ तक क्लियर आपको। अब कैलकुलेशन करिए, y square y square add कर सकते हैं ना, कितना हो गया हमारे पास टू वाई स्क्वायर, यहाँ हो गया हमारे पास twelve y plus thirty six minus four sixty eight equal to zero. ठीक है, थोड़ा सा मैं इसको रब कर लेता हूँ। तो देखिए अब क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर बताइए, two y square plus twelve y, इसको आप सॉल्व करिए, एट माइनस सिक्स कितना हो गया टू, है ना, सिक्स माइनस थ्री कितना हो जाएगा थ्री, एंड ये आपका हो गया फोर इक्वल टू जीरो। यहाँ तक हमारा standard form of quadratic equation हो चुका है। बट आप देखिए इस तीनों में आपको कुछ कॉमन दिख रहा होगा ना, तो आप इसमें कॉमन ले लीजिए टू, तो क्या बच जाएगा हमारे पास, वाई स्क्वायर, यहाँ हो जाएगा सिक्स वाई, टू से आप डिवाइड करिए, टू टू जा फोर, है ना, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व हो गया। तो इसमें हम इसको हमने इस तरह से Quadratic Equation में कन्वर्ट कर लिया है। ये आपका zero by two that is zero हो जाएगा ना। अब आपको इसको फिर वही फैक्टराइजेशन मेथड से मिड टर्म ब्रेक करके आपको इसको सॉल्व कर लेना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए देखिए क्या में ब्रेक हो जाएगा ये बताइए, eighteen y minus twelve y, eighteen minus twelve six आ जाएगा ना, एटीन ट्वेल्व को इंटू करिए टू वन सिक्स भी आ जाएगा, minus two one six equal to zero. यहाँ से आप कॉमन ले लीजिए वाई को, कितना बचा हमारे पास देखिए वाई प्लस एटीन, यहाँ से हमने ट्वेल्व कॉमन ले लिया, y plus eighteen equal to zero. Again y plus eighteen को हमने कॉमन ले लिया, क्या बच जाएगा बताइए, y minus twelve equal to zero. यहाँ से आप लिख सकते हैं ना either y plus eighteen equal to zero और y minus twelve equal to zero. यहाँ से y क्या आ जाएगा, माइनस में एटीन आ जाएगा, विच इज़ नेग्लेक्ट हो जाएगा ये, है ना, ये नेग्लेक्ट कर देंगे हमें क्योंकि माइनस में हम वैल्यू नहीं ले सकते। तो यहाँ पर y क्या ले लिया हमने ट्वेल्व। अगर y ट्वेल्व हो चुका है तो हमारा x कितना हो जाएगा, देखिए x कितना होगा, सिक्स प्लस ट्वेल्व होगा ना। देयरफॉर फ्रॉम इक्वेशन टू में अगर हम आ जाते हैं तो हमारे पास x हो गया कितना, six plus y, y means twelve, तो कितना हो गया बताइए, x इक्वल टू एटीन। तो हमने क्या लेट किया था कि side of the first square को हमने x लेट किया था यानी कि eighteen metre, and side of the second second square that is y let किया था विच इज़ ट्वेल्व मीटर। यहाँ तक क्लियर आपको, दो लाइन आप लिख लीजिएगा, अदरवाइज मैं यहाँ लिख ले रहा हूँ। देखिए side of first square, first square के साइड को हमने क्या लेट किया था बताइए, x, x कितना निकाला हमारा एटीन, तो यहाँ लिख लेंगे ना एटीन मीटर, और side of the second square उसको हमने y लेट किया था दैट इज ट्वेल्व मीटर। तो आज आपने देखा कि हम लोगों ने फोर पॉइंट थ्री एक्सरसाइज को कंप्लीट कर लिया है।